बॉस 18 दोस्तों Chum Darang ने किस तरीके से करणवीर को एक्सपोज किया और करणवीर के मुंह में शर्म हया कुछ भी नहीं है उसकी मुंह में, है ना। शर्म हया जो है करणवीर खो चुका है वो बंदा, अब और कुछ है ही नहीं उसके पास। अब वो शिल्पा के पास आके रो रहा था कल, देखा आपने कि मैं कुछ किया क्यों नहीं। असली में क्या बात है पता है, करणवीर क्यों नहीं, करणवीर जब Bigg Boss ने पूछा करणवीर को, करणवीर आप किसे देखना चाहते हैं as a time god, Karanvir ने क्या जवाब दिया कि मैं शिल्पा को देखना चाहता हूं। लेकिन साला वो करणवीर जो है वो रजत के टोकरी में भर रहा था, वो क्या बोलते उसको, चाय की बत्ती, चाय के पैकेट्स, कॉफी वगैरह जो है वो रजत के टुक, टुकड़े में, टोकरी में भर रहा था वो करणवीर गार्डन एरिया में जाके, चाहत के टोकरी से लेके वो रजत के टोकरी में भर रहा था वो चीज। और वो सामने Bigg Boss के सामने बोलता है मैं शिल्पा जी को सपोर्ट कर रहा हूँ। मतलब कितना बड़ा चोमू आदमी है वो। इसीलिए अविनाश जो है, अविनाश ने इसीलिए आके दिग्विजय से माफी मांग लिया। अविनाश ने माफी मांग लिया है दिग्विजय से, है ना, कि सॉरी दिग्विजय, मैंने जिसका सपोर्ट किया था वही मेरे साथ नहीं है, वही जो बोल रही है कि उसमें दिग्विजय की गलती नहीं है जो धक्का वाला, इसलिए जो है अविनाश ने दिग्विजय से माफी मांग लिया कि मैंने जो भी बोला था शिल्पा के सपोर्ट में बोला, पर शिल्पा जो है मेरा सपोर्ट पे नहीं बोल रही है, वो इतना भी नहीं बोला कि दिग्विजय की वजह से मैं गिरी थी, मुझे धक्का लगा, मुझे चोट लगा लगी थी, इतना भी शिल्पा ने नहीं बोला, क्योंकि शिल्पा को जो है सबके साथ बना के रखना था। और ये चीज करणवीर ने भी रजत को बोला आके, शिल्पा को मैं नहीं बनाऊंगा टाइम गॉड, शिल्पा जी सबके साथ बना के रखना चाहती है। तो करणवीर जो है बहुत डबल गेम खेल रहा है वो बंदा, है ना। सुबह उठता है, अंडा चावल खाता है, आज तो सुबह सुबह जल्दी कर रहा था वो, खा रहा था, है ना। और ईशा और एलिस तो उसका मजाक उड़ा रहे थे, करणवीर कहाँ है, साइकिल में है क्या वो, उसके साइकिल को भी कोने में छुपा दो। अविनाश सही बोलता है यार, करणवीर जो है एक नंबर का चोमू आदमी है वो, है ना, एक नंबर का चोमू है वो करणवीर, कुछ भी नहीं खेल रहा था वो, है ना। वो बोल रहा था ये तो बच्चों का गेम है ये वाला टास्क जो हुआ, सब अपने अपने टोकरी में भरते मजे करते, उसको टास्क समझ में नहीं आया करणवीर को क्या करना है, वो जो मतलब क्या कर रहा था वो। इसीलिए आसिम ने उसकी क्लास लगाई थी खतरों में, है ना। <laughs> और रोहित शेट्टी ने बोला था करणवीर वहां पे तुम्हारे दुश्मन थे, यहाँ पर तुम्हारा कोई दुश्मन ही नहीं है, है ना, तुम सबके साथ बना के चलना चाहते हो। असल में क्या है ना, करणवीर जो है ना वो रजत के खिलाफ नहीं जाना चाहता और अविनाश के साथ मिलके वो गेम नहीं खेलना चाहता है वो। अविनाश ने बोला ना एक नंबर का फट्टू आदमी है ये करणवीर, है ना। एक्चुअली करणवीर का ईगो सामने आ गया था कि वो जो है अविनाश के साथ मिलकर शिल्पा को नहीं जितवाना चाहता। शिल्पा भी कम नहीं है, डबल गेम खेलती है वो, है ना। अविनाश लड़ने के लिए आया उसके साथ दिग्विजय के खिलाफ, लेकिन शिल्पा बोलती है कि नहीं ऐसा तो टास्क में होता रहता है, तो उन लोग आपस में मत लड़ो, ये मत करो, है ना। चूम ने भी सही बोला, अब मुझे जो है ग्रुप चेंज करना पड़ेगा, चुम दारंग ने बोला ये चीज कि मुझे अविनाश लोग, आज तो चुम दारंग ने पलटी मार दी, वो अविनाश के साथ बैठी जाके, वो अविनाश ग्रुप के साथ, क्योंकि उसको समझ गया करणवीर जो है वो चोमू आदमी है, वो स्टैंड ही नहीं ले रहा है वो, है ना, ऐसे तो वो स्टैंड ही नहीं लेगा ये चीज। ए, विवेन ने ये चीज बोला था एक बार, वक्त आने पर ये जो रजत करणवीर करणवीर कर रहा है ना, करणवीर जो है ये लोग ही निकालेगा रजत को, है ना, यही होगा। बाकी चूम का जो है ना दोस्तों, आज एक चीज मुझे ये ठीक नहीं लगा, बहुत लोग बोल रहे कि चूम ने जो है चाहत के साथ बहुत बुरा किया है, इसके लिए सलमान सर क्या डांट लगाएंगे कि नहीं वो नहीं पता फिलहाल, है ना। लेकिन ये जो हुआ ना आज दोस्तों, ये वाला ज़्यादा ठीक नहीं हुआ, क्योंकि चाहत ने तो, चाहत को लगा कि चूम आ रही है उसका टोकरी से कॉफ़ी निकालने, है ना, चाय बत्ती निकालने, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, तो गलतफहमी हुई है यहाँ पर। यहाँ पर फिर से अभी चाहत और रजत, रजत दलाल के बीच लड़ाई चला। रजत दलाल तो गेम अच्छा खेला है दोस्तों, गेम अच्छा खेला उसने, लेकिन उसने देखिए रजत दलाल ने, पता है आपको रजत दलाल ने कॉफी क्यों दे दिया विवेन को? क्योंकि रजत दलाल चाहता नहीं था कि एक फालतू कॉफी के लिए वो विवेन से लड़ाई झगड़ा करे, वो भी टाइम गॉड बनने के बाद, है ना। और इसीलिए उसने रजत दलाल ने विवेन को जाके पूछा कॉफी दे दो भाई, उसके सामने फिर विवे, फिर दिग्विजय को बुरा लगा क्योंकि तूने मेरी बात काटी, तू भाई भाई बोल के मेरी बात काटा है। रजत दलाल अपना गेम खेलना है भाई, वो भाईचारा थोड़ी निभाएगा इधर, है ना। और वो भाईचारा निभाएगा तो टाइम गॉड कैसे बनेगा रजत दलाल फिर, है कि नहीं? तो भाईचारा नहीं है गेम पे कोई यहाँ पर। रजत दलाल जो भी यहाँ पर रिश्ते बनाने आएंगे वो फंस के जाएंगे, यहाँ पर ठूस होके जाएंगे, है ना। जितने भी बाहर गए हैं आप देख लीजिए, वो यहाँ पर रिश्ता बना रहे थे तो गए बाहर, बेघर हो गए, है ना। आज विवेन बोल तो रहा था करणवीर को कि तू बोल मत ज्यादा, तुझे आता पता क्या है, तू रिश्तों का समझता है क्या तू रिश्तों को, ये चीज बोल भी रहा था। और दिग्विजय ने जो है विवेन को ये चीज बोला, आपको रिश्ता बनाना नहीं आता, चुनना नहीं आता। फिर विवेन ने दिग्विजय को बोला वो तुम्हें बाद में पता चलेगा धीरे धीरे क्या चीज है ना। और बुरा लगा आज मुझे अविनाश के लिए, अविनाश आया लेकिन शिल्पा ने अविनाश का सपोर्ट नहीं किया, उल्टा बोला दिग्विजय गलती से किया ये सब टास्क के वजह से, है ना। और इसके बाद चूम ने अच्छे से किया कि आपने सब पार्टिसिपेट क्यों नहीं किया टास्क में, आप क्यों ऐसे इधर उधर घूम रहे थे, ठीक नहीं किया ना ये चीज करणवीर ने, एकदम गलत किया ये चीज चोमू कहीं का, इसीलिए मुझे पसंद नहीं करणवीर। ये टॉप थ्री में भी नहीं आएगा, देखना, देख लीजिएगा आप। चलिए दोस्तों thank you भाई, किसी के फैंस को बुरा लगे तो सॉरी, thank you भाई।